23 जून को कैसा रहेगा देश भर में मौसम? भारतीय मौसम विभाग ने अगले 36 घंटों के दौरान केरल, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, विदर्भ, कोस्टल कर्नाटक और गोवा में अलग अलग स्थानों पर मूसलाधार बारिश और तेज तूफान की चेतावनी दी है। आज और कल दक्षिणी मध्य प्रदेश, विदर्भ, मराठवाड़ा, तेलंगाना और दक्षिण छत्तीसगढ़ में गरज के साथ काफी व्यापक बारिश होने की संभावना है। अगले 24 घंटे के दौरान मध्य भारत के कई हिस्सों में तेज बारिश का अनुमान है, जिसमें महाराष्ट्र के अमरावती, नागपुर, चंद्रपुर, लातूर और मध्य प्रदेश के बालाघाट, जबलपुर, शिवानी, बैतूल, छिंदवाड़ा में बिजली की गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना है। 23 जून को बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम वर्षा देखने को मिलेगी। पूर्वी भारत में पिछले कुछ दिनों से हो रही भारी बारिश से अब थोड़ी राहत मिलने की संभावना है। अगले 24 घंटे के दौरान के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्य वर्षा का अनुमान। उत्तर पश्चिमी भारत के मैदानी राज्यों में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव आज से कम हो जाएगा, लेकिन पहाड़ी राज्यों में कल तक हल्की वर्षा का दौर जारी रहेगा, जिसमें जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ भागों में हल्की वर्षा होने की संभावना है। आज दक्षिण पश्चिम मानसून में कोई प्रगति नहीं हुई है। कल मानसून महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों, ओडिशा और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में आगे बढ़ा था। उत्तर भारत के राज्यों में हल्की बारिश के बाद तापमान में गिरावट आई है, लेकिन अगले 2 दिनों के दौरान तापमान में 2 से 3 डिग्री की बढ़ोतरी होने की संभावना है।